साथियों, जय हिंद। मेरा नाम Poonam Saho है। Rewanchal दलित आदिवासी सेवा संस्थान समिति डभौरा, जिला रीवा, मध्य प्रदेश, किशोरी समूह से हूँ। साथियों, आज हम अंसरा गांव में आए, जिससे मेरी मुलाकात गीता कोल से हुई, तो उन्होंने हमें जंगलों में पाई जाने वाली छुईमुई पौधों के बारे में बताई। उन्होंने बताया कि छुईमुई का पौधा जंगलों में पाया जाता है, जिसे दो नामों से जानते हैं, छुईमुई या लाजवंती। यह एक प्रकार का पौधा है जिसकी पत्तियों को स्पर्श करने से इसकी पत्तियां सिकुड़ जाती है और फिर कुछ देर बाद अपने आप खुल जाती हैं। यह पौधे अनेक रूपों में मिलते हैं। इनके फूल गुलाबी रंग तथा छोटे होते हैं। इसकी जड़ स्वाद में खट्टा तथा ठोस होते हैं। छुईमुई खांसी, पित्त को दूर करने वाली, दस्त, सूजन, जलन आदि रोगों को दूर करती है। छुईमुई के पत्ते को खाने से गले का दर्द, ब्लीडिंग आदि में लाभदायक होता है तथा इसकी जड़ें को खाने से मूत्राशय रोग भी लाभदायक होता है। अगर मौसम के बदलाव के कारण किसी को खांसी से हमेशा परेशान रहते हैं और जब खांसी होती है तो कम होने का नाम नहीं लेती है, तब छुईमुई का जड़ खोद कर लाते हैं और साफ पानी में धुल कर छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर उसका माला बना लेते हैं और फिर उसे गले में पहनने से खांसी दूर हो जाती है। अगर पे खाने पीने से पेट में गैस बन जाती है या पेट फूलने लगता है, तब छुईमुई के पाँच दस पत्ती को तोड़ कर लाते हैं और साफ पानी में धुल लेते हैं। इसके बाद पीस कर उसका रस पीने से पेट सही हो जाता है और बुखार, पीलिया रोगों को भी ठीक कर देती है। यदि किसी मनुष्य को बवासीर हो जाए तो छुईमुई के पत्ती को चूर्ण बनाकर एक चम्मच दूध के साथ सुबह शाम अथवा दिन में तीन बार पीने से लाभ होता है। छुईमुई के पौधे का प्रयोग अनेक औषधि के रूप में किया जाता है। साथियों, धन्यवाद।